2024 का लोकसभा चुनाव इस समय काफी चर्चाओं में है। mamata banerjee क्या प्रधानमंत्री चेहरे के तौर पर सामने आएंगी, इस बात को लेकर असदुद्दीन ओवैसी ने एक बड़ा खुलासा किया है। नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS, मैं हूं आपके साथ दीपक गुप्ता। राहुल गांधी PM बनने की चुनौतियों का सामना कर रहे हैं, मजबूत हो चुके हैं, लेकिन mamata banerjee चाहती है कि भाजपा को उखाड़ के फेंका जाए। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति चुनाव के दौरान mamata banerjee ही थी जो दिल्ली से लेकर महाराष्ट्र और तमाम राज्यों के चक्कर काट रही थी। किस लिए? ताकि विपक्ष को एक छत के नीचे लाया जा सके। शरद पवार को साथ ले आई थी, असदुद्दीन ओवैसी को लगभग साथ ले आई थी, केजरीवाल से भी मिन्नतें कर ली थी, साथ ही साथ नीतीश से भी मिन्नतें कर ली थी। तो सबसे पहला कदम जिसने उठाया था वो mamata banerjee है। ये बात हर कोई जानता है कि mamata banerjee शुरुआत से चाहती है कि PM मोदी को केंद्र सरकार की सत्ता से उखाड़ के फेंका जाए। लेकिन mamata banerjee को किस नजरिए से विपक्ष देख रहा है ये भी देख लीजिए। असदुद्दीन ओवैसी से सवाल किया गया राहुल गांधी को लेकर कि क्या वो PM चेहरे का किसी को विपक्ष का PM चेहरा बनाना चाहते हैं या इस बार भी सब अकेले अकेले भागेंगे। कहा जाता है जब रेस होती है तो उसमें जब घोड़े अकेले अकेले दौड़ते हैं तो कौन जीत जाए पता नहीं रहता, कभी भी कुछ भी पलट जाता है। वैसे तो जीतता वही है जिसकी रफ्तार तेज होती है, लेकिन इस बार कांग्रेस को शायद ये उम्मीद कहें या यह घमंड कहें कि ये एक तरीके से जाग चुका है कि वो बीजेपी को सीधे अकेले दम पर हरा सकती है। केजरीवाल ने एमसीडी का चुनाव जीता, गुजरात में पांच सीटें जीती, पंजाब में सरकार बनाई, दिल्ली में सरकार बचाई, उनको उम्मीद आ गई कि वो फिर से सरकार को आगे चैलेंज दे सकते हैं। अब दूसरी तरफ नीतीश ने बिहार में सरकार गिराई बीजेपी की, उनको अलग उम्मीद जाग गई कि वो भी बीजेपी को चैलेंज दे सकते हैं। नीतीश को लेकर चर्चा शुरू हो गई थी कि वो PM चेहरा बनेंगे, लेकिन mamata banerjee जो शुरुआत से पश्चिम बंगाल से बीजेपी को दूर रखती आई है, उनको लेकर कोई बात नहीं कर रहा। असदुद्दीन ओवैसी से पूछा गया कि mamata banerjee पर आप क्या कहना चाहते हैं, तो उन्होंने कहा कि ममता ही थी जो सबको एक साथ लाने की कोशिश में है। 2019 का चुनाव भी गठबंधन के सहारे ही लड़ा गया था, लेकिन वो ज्यादा कारगर साबित नहीं हुआ क्योंकि उस समय भी क्रॉस वोटिंग हुई थी, यहाँ पर लोगों के डिसीजन आखिरी समय पर चेंज हुए थे। लेकिन इस बार mamata banerjee पूरी कोशिश कर रही हैं कि किसी का डिसीजन ना बदले, mamata banerjee आगे चलती नजर आए। तो ये बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन अब क्या mamata banerjee को विपक्ष का बड़ा चेहरा बनाया जाएगा या राहुल गांधी को बनाया जाएगा या नीतीश कुमार या केजरीवाल, किसको बनाया जाएगा? लेकिन असदुद्दीन ओवैसी का ये मानना है, ना सिर्फ असदुद्दीन ओवैसी का बल्कि शरद पवार का भी ये मानना है, अखिलेश का भी यही मानना है, नीतीश का भी यही मानना है कि किसी एक को चेहरा बनाकर आगे चुनाव लड़ा जाए। तो आपकी क्या राय है? ममता, नीतीश, केजरीवाल, राहुल, साथ ही साथ यहाँ पर अगर बात करें अखिलेश की भी एक समय पर बहुत चर्चा हो रही थी, तो इन सब नामों में से PM मोदी को सही तौर पर चुनौती कौन दे रहा है? mamata banerjee ने कोशिश करी, mamata banerjee साथ मिलकर चुनाव लड़ना चाह रही हैं, लेकिन केजरीवाल कांग्रेस की अगर बात करें तो शायद ये इस उम्मीद में है कि अकेले दम से भी चुनाव जीत सकते हैं। लेकिन क्या आपको लगता है कि 2024 का चुनाव अकेले लड़ा जा सकता है और जीता जा सकता है? तो आपकी राय कमेंट सेक्शन में जोड़ दीजिएगा और साथ ही साथ विपक्ष के चेहरे को लेकर अपनी राय साफ करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।